Good morning children. Hindi Bhasha Kalash में आज हम प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल की जीवनी के बारे में पढ़ेंगे। लेसन 16 साइना नेहवाल। बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल ने अपने अनोखे खेल प्रदर्शन का जादू न सिर्फ़ भारत में, बल्कि पूरे विश्व में चलाया है और अपनी अद्भुत खेल प्रतिभा से भारत का नाम दुनिया भर में गौरवान्वित किया है। साइना नेहवाल भारत की सर्वश्रेष्ठ बैडमिंटन खिलाड़ी तो हैं, उनकी गिनती दुनिया की शीर्ष बैडमिंटन खिलाड़ियों में होती है। उन्हें काफ़ी लंबे समय तक दुनिया की नंबर वन बैडमिंटन खिलाड़ी रहने का गौरव भी प्राप्त है। भारत में बैडमिंटन खेल में बढ़ती प्रसिद्धि के क्रेडिट भी साइना नेहवाल को ही दिया जाता है। तो आइए जानते हैं बैडमिंटन की बेस्ट खिलाड़ी साइना नेहवाल की ज़िंदगी और उनके करियर से जुड़ी कुछ खास बातों के बारे में। वर्तमान युग परिवर्तन का युग है। इस युग में समाज की मानसिकता में भी बदलाव आ गया है। घर की चहर दीवारी में बंद रहने वाली नारी ने आज प्रत्येक क्षेत्र में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा लिया है। आज माता पिता भी लड़का लड़की में भेदभाव नहीं करते। अंतरिक्ष में विचरण करके हिमालय की ऊँची चोटियों को छूकर विभिन्न खेल प्रतियोगिताएँ जीतकर नारी ने अपनी क्षमता को प्रमाणित किया है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इन सफल महिलाओं की राह आसान रही हो। भारत में जहाँ महिलाओं को पर्दे में रहने की हिदायत दी जाती रही है, वहाँ विपरीत परिस्थितियों में उसने लंबा संघर्ष किया और समाज को अपनी योग्यता का कायल कर दिया। आज उसकी उपलब्धियों को देखकर प्राचीन सोच रखने वाले दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। आज हम भारत की ऐसी ही एक बेटी के जीवन के बारे में बता रहे हैं, जिसने अपने हुनर से साबित कर दिया है कि अगर हौसलों और किस्मत का सहारा मिले तो परिवार, समाज और देश तो क्या सारा संसार भी आपके आगे झुक सकता है। भारत की इस बेटी का नाम है साइना नेहवाल, जिसने अपनी क्षमता को सही दिशा में अग्रसर करके बड़ी बड़ी सफलताएँ प्राप्त की हैं। आज का भारत विकासशील भारत है। इस विकास की लहर से खेल जगत भी अछूता नहीं।
20 साल की छोटी सी उम्र में हम में से कितने यह ख्वाब देखते हैं, सपने देखते हैं कि काश उनका नाम देश विदेश में प्रसिद्ध हो। लेकिन कई ऐसे भी होते हैं जो ऐसे सपने देखते भी हैं और वे उन सपनों को पूरा भी करते हैं, जैसे कि साइना नेहवाल। साइना नेहवाल वह नाम है जो छोटी सी उम्र में विश्व भर में एक प्रतिभाशाली बैडमिंटन खिलाड़ी के रूप में प्रसिद्ध हो गया था। बच्चों, आप जानते होंगे कि 8 मार्च को पूरा विश्व महिला दिवस मनाता है। महिलाओं का दिन रखा जाता है, भारत की नारियों का दिन रखा जाता है। भारत में भी बेटियों को महत्व देने, परिवार और समाज में उनके प्रति जागरूकता बढ़े, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ से ये आंदोलन तेज गति की ओर आगे बढ़ रहा है। सिर्फ सरकारी कार्यक्रम नहीं बल्कि सामाजिक संवेदना का लोक शिक्षा का अभियान बन गया है। जिला प्रशासन ने भी सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत करीब करीब साठ हजार से ज़्यादा बेटियों के बैंक अकाउंट खोले हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं यहाँ हमारे लिए एक जीता जागता उदाहरण और नारी शक्ति का हौसला बढ़ाने वाले साइना नेहवाल, जिनका जन्म 17 मार्च 1990 को हिसार हरियाणा के एक जाट परिवार में हुआ। इनके पिता का नाम डॉक्टर हरवीर सिंह नेहवाल और माता का नाम उषा नेहवाल है। माता पिता दोनों बैडमिंटन खिलाड़ी थे। इस कारण साइना का बैडमिंटन की ओर रुझान शुरू से ही था। पिता हरवीर सिंह ने बेटी की रुचि को देखते हुए उसे पूरा सहयोग और प्रोत्साहन दिया। आठ साल की उम्र में ही साइना नेहवाल ने बैडमिंटन रैकेट थाम लिया। छोटी सी साइना ने शुरुआती प्रशिक्षण हैदराबाद के लाल बहादुर स्टेडियम में कोच नानी प्रसाद से प्राप्त किया, जिन्होंने उनके खेल को संवारा। आठ साल की उम्र में ट्रेनिंग लेना और इस ट्रेनिंग के लिए 50 किलोमीटर का रास्ता तय करना आसान नहीं था, किंतु साइना ने कभी हारना सीखा ही नहीं था। अब उनके कोच प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी पुलेला गोपीचंद और अतीक जौहरी हैं, जिन्होंने उन्हें सदा लगनशील बने रहने और कड़ी मेहनत करने की प्रेरणा दी है। साइना ने छोटी उम्र में ही बड़े कमाल कर दिखाए। चौदह साल की उम्र में उन्होंने वर्ष 2004 में नेशनल जूनियर चैंपियनशिप जीती और 2005 में फिर से उस खिताब को हासिल करके दिखा दिया कि आने वाला समय उनका ही होगा। इसके बाद अगले ही वर्ष 2006 और 2007 में उन्होंने national senior juniorship no championship भी जीती।
2009 में इंडोनेशिया ओपन जीतते हुए सुपर सीरीज बैडमिंटन प्रतियोगिता का खिताब अपने नाम किया। यह उपलब्धि उनसे पहले किसी अन्य भारतीय महिला को हासिल नहीं हुई थी। 2010 में दिल्ली में आयोजित राष्ट्रमंडल खेल में उन्होंने स्वर्ण पदक हासिल किया। फिर इंडोनेशिया ओपन जीतकर वे दुनिया की दो, दुनिया की नंबर दो खिलाड़ी बनी। 2011 और 2012 में उन्होंने स्विस ओपन जीता और अब, और फिर आया 2012 का वह महत्वपूर्ण साल जब साइना ने लंदन में ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतकर हासिल इतिहास रच दिया। इसके साथ ही वे भारत की दूसरी ऐसी महिला बनी जिन्होंने व्यक्तिगत तौर पर ओलंपिक में पदक प्राप्त किया। पहली महिला कर्णम मल्लेश्वरी थी जिन्होंने सन 2000 में वेट लिफ्टिंग में कांस्य पदक प्राप्त किया था। इन्हीं ओलंपिक खेलों में बॉक्सिंग में मैरी कॉम को भी कांस्य पदक प्राप्त हुआ था। सन 2014 में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन टूर्नामेंट का खिताब जीता। प्रतिभाशाली साइना नेहवाल अप्रैल 2015 में विश्व रिकॉर्डिंग में शीर्ष महिला बैडमिंटन खिलाड़ी घोषित की गई। इस मुकाम तक पहुँचने वाली वे प्रथम भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। यह तो हुई कहानी की किस तरह साइना का करियर आगे बढ़ा। आपको लगेगा कि इसमें खास क्या बात है, बस किस्मत का ही तो खेल है। हाँ, मानना कि किस्मत ने उसका साथ दिया, लेकिन मुसीबतें भी कम नहीं थीं। हरियाणा के गाँव में जन्मी साइना को छोटी सी उम्र में खेल सीखने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता था और फिर हरियाणा जैसे राज्य में खुद को साबित करना लोहे के चने चबवाने जैसा था, किंतु उन्होंने कभी हार नहीं मानी। कहते हैं अगर परिवार साथ हो तो कोई भी मुश्किल आसान हो जाती है। यह तो सच है कि हर मुकाम, हर मंजिल को प्राप्त करने के पीछे परिवार का बहुत बड़ा हाथ होता है। यदि परिवार नहीं है तो आगे बढ़, आगे का रास्ता दिखाने वाला कोई नहीं होता है। यहाँ भी यही हुआ। माता पिता ने साइना को प्रोत्साहन दिया और उन्होंने भी दुनिया भर की खुशियाँ और गौरव उनकी झोली में डाल दिया।
अपनी उपलब्धियों के लिए साइना भारत सरकार द्वारा अर्जुन अवार्ड, पद्मश्री और सर्वोच्च खेल पुरस्कार राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित हो चुकी हैं। सन 2016 में भारत के तीसरे बड़े सम्मान पद्म भूषण से साइना को नवाजा गया। साइना नेहवाल हमारे देश की शान है, जिन्होंने देश का गौरव बढ़ाया। आज साइना देश की हर लड़की के लिए प्रेरणा स्रोत है। सचमुच हमें साइना नेहवाल पर गर्व है। तो बच्चों, महिला, नारी वो शक्ति है, सशक्त है, भारत की नारी है, वो भारत की नारी है जो ना ज़्यादा में ना कम में, वे सब में बराबर की अधिकारी हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि आज महिला शक्ति, महिलाएँ कितनी दूर ऊपर तक पहुँच चुकी हैं और हम सब इस साइना नेहवाल से प्रेरणा लेंगे कि हम भी जीवन में कुछ कर दिखलाएँगे। तो इस प्रकार बच्चों, साइना नेहवाल की जीवनी के साथ आपको भी कुछ प्रेरणा मिली होगी और और कुछ जानकारी लेने के लिए आप पाठ को पुनः बार बार पढ़िए और अच्छी तरह समझने की कोशिश कीजिए। इस प्रकार आप पाठ के वर्ड मीनिंग, शब्दार्थ अपनी कॉपी पर लिख लीजिएगा और अगले कक्षा में हम इसके प्रश्नोत्तरों की चर्चा करेंगे। धन्यवाद।